फिर मिलिट्री स्ट्रेटेजी पूरी मैंने देखी, लेकिन प्रताप का बड़प्पन, प्रताप की महानता इस बात से निकल कर आती है कि वे अकेले रहे तो भी इसके सामने नहीं झुके। हजार वर्षों की हिंदू दास्ता का झूठ हमारे को क्यों पढ़ाया जाता है? ये हमारे डे टू डे डिस्कोर्स का पार्ट क्यों है? क्यों हम इसको क्वेश्चन नहीं करते कि हम हिंदू एक दिन के लिए भी किसी के दास नहीं रहे? We fought metal for metal, we fought beast for beast, we fought man for man, and we fought blood for blood. जो मूल्य हिंदुओं के हमारे पुरखों ने चुकाया है इन दुर्दांत हत्यारों से भिड़ने में, उसको इतना बौना, इतना छोटा, बल्कि उसे पूरा पहुँचने का ये षड्यंत्र है क्या? तो एक तो ये चीज थी जो हजार वर्षों की गुलामी का टोटल सफेद झूठ, कोई ऐसी बात नहीं थी। उदाहरण के लिए मोहम्मद की जो यात्रा थी कि इस्लाम का प्रचार किया जाए, वो 60-70 साल में पूरी हो गई। नॉर्दर्न अफ्रीका, पूरा मिडल ईस्ट, लगभग यूरोप के कुछ देश, 1400 साल में भारत इस्लामाइज नहीं हुआ यार।
हम्म। हम्म।
ये तर्कनिष्ठा पर बात हमें समझ में नहीं आती कि हम गुलाम रहे।
हम्म
जो गुलाम रहते हैं वो मुसलमान हो जाते हैं, ठीक है, राइट।
हाँ पूरे के पूरे राष्ट्र हुए हैं। हम्म।
एक तो ये सभ्यता का झूठ था। दूसरा सभ्यता का झूठ जो मुझे पकड़ में आया वो था, उसमें मैं एक अलग पुस्तक लिख रहा हूं, the lie called Delhi Sultanate, Delhi सल्तनत नाम का झूठ।
हम्म। हम्म।
300 वर्षों के कालखंड में जो ग्यारह सौ बानवे से तराई के युद्ध के बाद पृथ्वीराज चौहान की हत्या के बाद शुरू होता है और लगभग 1528 जब तक कि बाबर आकर के यहाँ पर अपना शासन स्थापित नहीं करता है, सांगा को धोखे से जहर देकर मारने के बाद, इस कालखंड में 24 राजा आए इस, इस तथाकथित सल्तनत में।
हम्म
औसतन मतलब कोई, कोई ऐसा कोई राजा नहीं आता है जिसने कोई कंट्रीब्यूशन किया हो आपके टैक्सेशन सिस्टम में, आपकी आर्किटेक्चर में। तीन बिल्डिंग्स बनी हैं पूरे इस्लामी शासन में, तीन बिल्डिंग्स बनी हैं। लाल किला जो भी कहते हैं कि शायद अनंगपाल ने बनाया था, ताजमहल और कुतुब मीनार, जिनके बारे में बहुत सारे प्रमाण हैं कि ये कुछ और थे, लेकिन चलिए हम तीन बिल्डिंग इनको ग्रांट कर देते हैं।
हम्म हम्म मान लेते
अकेले महाराणा कुंभा ने मेवाड़ के अंदर 32 दुर्ग बनवाए थे, जिनमें से एक है कुंभलगढ़, जो कि चीन की दीवार के बाद सबसे बड़ी दीवार है विश्व की।
हम्म हम्म। गया हूँ मैं। जी जी।
कुंभलगढ़ तो आप देख, विलक्षण जगह।
जी जी।
एक महाराणा का कंट्रीब्यूशन बता रहा हूं आपको मैं, 32 दुर्ग बनाए थे उन्होंने, कहीं कोई उल्लेख तक नहीं आता। कुंभा को पूरी तरह से मिटा दिया गया। तो दिल्ली सल्तनत झूठ क्यों लगी मुझे कि मैं जिन महाराणा हमीर सिंह का मैंने उल्लेख किया था, 1340 के आसपास वे मोहम्मद बिन तुगलक को सिंगोली की लड़ाई में हराकर 6 महीने अपने चित्तौड़ के किले में कैद करके रखते हैं।
और जब वो एक लाख स्वर्ण मुद्राएँ, पाँच हज़ार घोड़े और सिंध से लेकर मालवा तक के लैंड के राइट्स हमीर को सरेंडर करता है लिखित में, तब उसको छोड़ते हैं वो।
Black Tiger Ravindra Kaushik.